हेलो दोस्तों, मैं हूं Saru. आज मैं आपके लिए लाई हूं बिना लहसुन प्याज और बिना टमाटर की चटपटी आलू की ग्रेवी वाली सब्जी। आप आज सोच रहे होंगे कि लहसुन प्याज नहीं डालेंगे तो चलेगा, पर बिना टमाटर की ग्रेवी कैसे बनेगी, तो बनाना तो पड़ेगा ही दोस्तों, टमाटर इतने महंगे जो हो रखे हैं। तो चलिए मैं आपको बताती हूँ बिना टमाटर की ग्रेवी बनाने का आसान और सीक्रेट तरीका। तो चलिए बनाना शुरू करते हैं। मैंने यहाँ पे लिए हैं कुछ खड़े मसाले, एक छोटी चम्मच सौंफ, एक छोटी चम्मच जीरा, एक बड़े चम्मच साबुत धनिया। अब मैं इसको दरदरा सा कूट ले रही हूँ। देखिए मैंने इसको इस तरह से दरदरा सा कूट लिया है। अब मैं एक बाउल ले रही हूँ, इसमें मैं ले रही हूँ आधी छोटी चम्मच हल्दी, एक बड़ी चम्मच काश्मीरी लाल मिर्च पाउडर, एक बड़े चम्मच धनिया पाउडर, एक चौथाई चम्मच मेथी दाना और एक चौथाई चम्मच अजवाइन। इसमें थोड़ा सा पानी डालकर मैं इसका घोल तैयार कर ले रही हूँ। घोल तैयार हो गया है। अब मैं एक दूसरा बाउल ले रही हूँ और मैं ले रही हूँ एक उबला हुआ आलू। इसे मैं इस तरह से कद्दूकस कर लूँगी। मैंने कद्दूकस कर लिया। इसमें ऐड कर रही आधी छोटी चम्मच चाट मसाला। अब चलते हैं गैस की तरफ। मैंने गैस पे कढ़ाई गर्म होने को रख दिया है। मैं इसमें ले रही हूँ दो चम्मच देसी घी। मैं इसमें घी का इस्तेमाल किया है, आप इसकी जगह पे ऑयल भी डाल सकते हैं। इसके साथ ही मैं ले रही हूँ खड़े मसाले, एक इंच दालचीनी का टुकड़ा, एक फूल चक्री, एक बड़ी इलायची, दो से तीन काली मिर्च, दो लौंग, दो सूखी मिर्च और एक तेज़पत्ता। और मैं साथ में ऐड कर रही हूँ जो हमने मसाले कूट कर तैयार किए हैं उसको, और थोड़ा सा चलाते हुए मैं भून ले रही हूँ। अब मैं इसमें ऐड कर रही हूँ दो पिंच हींग, एक इंच अदरक जिसे मैंने कूट कर रखा हुआ था, तीन से चार कटी हुई हरी मिर्च। मैं थोड़ा सा स्पाइसी बना रही हूँ, आप अपने टेस्ट के हिसाब से डाल सकते हैं। अब इसे चलाते हुए मैं अच्छे से भून लूँगी और साथ में ऐड कर रही हूँ जो मसाले का घोल हमने तैयार करके रखा हुआ था और स्वाद अनुसार नमक। अब इसे चलाते हुए दो से तीन मिनट के लिए अच्छे से भूनेंगे। देखिए मसाले अच्छे से भून चुके हैं। अब मैं इसमें ऐड कर रही हूँ जो हमने आलू को कद्दूकस के रखा हुआ था। अब इसे चलाते हुए हम अच्छे से भुनेंगे। मैं इसमें पानी भी ऐड कर ले रही हूँ थोड़ा सा, क्योंकि जो आलू है वो जल्दी से चिपकने लगता है कढ़ाई में, तो पानी ऐड करके भुनेंगे तो ये अच्छे से भुन जाएगा और कढ़ाई में चिपकेगा नहीं। हमें इसे चलाते हुए अच्छे से तीन से चार मिनट तक भूनना है, जैसे हम प्याज और टमाटर को भूनते हैं। बिल्कुल अच्छे से ऐसे चलाते हुए भूनना है। देखिए हमारे आलू एकदम अच्छे से भून चुके हैं। अब जो इसमें साइड में है जो थोड़ा थोड़ा सा घी भी रिलीज़ होने लगा है। अब मैं इसमें ऐड कर रही हूँ उबले हुए आलू। मैंने तीन उबले हुए आलू लिए हैं, इसको हाथों से तोड़कर मैं डाल रही हूँ। हमें इसे हाथों से तोड़कर ही डालना है। अब इसे मसाले के साथ मैं अच्छे से मिक्स कर ले रही हूँ और साथ में ऐड कर रही हूँ पानी। मैंने यहाँ गर्म पानी लिया हुआ है।
हमें गर्म पानी ही ऐड करना है। इससे क्या होगा कि जो हमारा कुकिंग प्रोसीजर है वो कंटिन्यू बना रहेगा और सब्ज़ी का टेस्ट भी अच्छा आएगा। अब मैं साथ में ऐड कर रही हूँ कुछ मसाले। आधी छोटी चम्मच गरम मसाला, एक चौथाई चम्मच काली मिर्च पाउडर, एक चौथाई चम्मच काला नमक। नमक हमें ध्यान से डालना है, हमने पहले भी डाल रखा है। और एक चम्मच आमचूर पाउडर। आमचूर पाउडर जो है वो टमाटर की कमी को पूरा करेगा। अब मैं इसे अच्छे से चलाकर कवर करके चार से पाँच मिनट के लिए पकाऊंगी। चार से पाँच मिनट हो चुके हैं। देखिए हमारी सब्ज़ी अच्छे से पक चुकी है। अब थोड़ा सा हलवाई लुक देने के लिए मैं ले रही हूँ तीन हरी मिर्च, इसमें मैं पहले बीच में चीरा लगा रखा है, और एक इंच अदरक का टुकड़ा जिसे मैंने बारीक बारीक काट लिया है, एक चम्मच कस्तूरी मेथी। इसे अच्छे से मिक्स करके मैं एक से दो मिनट के लिए ढककर छोड़ दे रही हूँ। एक से दो मिनट हो चुके हैं। अब देखिए हमारी सब्ज़ी जो है एकदम परफेक्ट पककर तैयार हो चुकी है। अब गैस का फ्लेम ऑफ करके इसे ढककर साइड में रखते हैं और लगाते हैं देसी घी और हींग का तड़का। मैंने एक तड़का पैन में एक चम्मच घी लिया है, इसमें दो पिंच हींग डाल रही हूँ, एक छोटी चम्मच कश्मीरी लाल मिर्च पाउडर। इसे अच्छे से चला रही हूँ। देखिए अच्छे से मिक्स हो गया। गैस का फ्लेम ऑफ करेंगे। अब इसको सब्जी के ऊपर इस तरह से गिराएंगे और इसे तुरंत ढककर हम दो मिनट के लिए छोड़ देंगे, जिससे क्या होगा कि घी और हींग का जो टेस्ट है हमारी सब्जी में अच्छे से ऑब्जर्व हो जाएगा। ये देखिए दो मिनट बाद मैं इसका ढक्कन हटा रही हूँ। कितनी परफेक्ट सब्जी हमारी बनकर तैयार हो गई है। देखते ही मुंह में पानी आ रहा है दोस्तों। अब मैं इसमें डालूँगी थोड़ा सा कटा हुआ धनिया। आपको मैं इसे चला कर दिखाती हूँ। देखिए कितनी अच्छी ग्रेवी वाली सब्जी बनी है। आप इस तरह से एक बार ज़रूर बनाएं और कमेंट में बताएं कि आपको हमारी रेसिपी कैसी लगी। और अभी तक आपने हमारे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो प्लीज़ हमारे चैनल को लाइक, शेयर, सब्सक्राइब ज़रूर करें।